Good morning Goenkans. ईश्वर की कृपा से सभी बच्चे अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज की कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का पाठ है गुंजन हिंदी पाठमाला पाँच, कक्षा आठ के लिए पाठ नंबर सात, क्रिकेट का खेल की कार्य पुस्तिका से। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, वाक्य पूरे करो। पहला है, फ्रैंक वारेल और सर सर गैरी सोबर्स महान डैश थे। गैरी सोबर्स महान कैप्टन थे। अगला, कपिल देव को डैश घोषित किया गया। कपिल देव को डैश घोषित किया गया। कपिल देव को शताब्दी का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी घोषित किया गया। किसे घोषित किया गया? कपिल देव को। सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट में कई डैश स्थापित किए। सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट में कई कीर्तिमान स्थापित किए, यानी कारनामे दिखाए। क्रिकेट हमको डैश सिखाता है। क्रिकेट हमें क्या सिखाता है? अनुशासन। क्रिकेट हमको अनुशासन सिखाता है। अगला प्रश्न, सही उत्तर पर टिक लगाओ। सही उत्तर पर टिक लगाओ। पहला, शताब्दी का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी किसे घोषित किया गया? सचिन तेंदुलकर को, महेंद्र सिंह धोनी को, कपिल देव को, सुनील गावस्कर को। सही उत्तर है कपिल देव। अगला, क्रिकेट मैच में विकेट कीपिंग कौन करता है? फील्डर, गेंदबाज, बल्लेबाज, विकेट कीपर। सही उत्तर है विकेट कीपर। भारत ने एक दिवसीय विश्व कप कब कब जीता? यानी कि भारतीय क्रिकेट खिलाड़ियों ने वर्ल्ड कप कब कब जीता? 2007 से 2011 में, 1999 से 2003 में, उन्नीस सौ तिरासी से 2011 में, उन्नीस सौ पचानवे से 1999 में। तो सही उत्तर है उन्नीस सौ तिरासी से 2011 में। अगला प्रश्न, हमें खेल को खेल भावना से खेलना चाहिए, अपने विचार लिखिए। यानी कि आप अपने खेल को किस प्रकार से खेलेंगे, अपना विचार लिखना है। उत्तर, मेरे विचार में, मेरे विचार से हमें खेल को खेल भावना से खेलना चाहिए। खेल भावना का अर्थ होता है कि किसी भी खेल के प्रति प्यार, आदर होना चाहिए और खेल को मज़ेदार तरीके से खेलना चाहिए, जिससे सबका मनोरंजन हो। किसी भी खेल में हार और जीत ही होती है। खेल में जीत हार को भी आपको खुशी खुशी से अपनाना चाहिए। खेल हमें अनुशासन, विनम्रता और टीम में एक साथ रखना सिखाता है। खेल में कभी भी अपने सामने वाले खिलाड़ी को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। अगर इस तरह से आप खेलेंगे तो खेल आनंदमय होगा, यानी कि मज़ेदार होगा। इसलिए खेल को हमेशा खेल भावना से ही खेलना चाहिए। आज का पाठ यहीं पे समाप्त। धन्यवाद।